करेंट अफरेस की जितने भी इंपोर्टेंट कुछिन बन सकते हैं और हर कुछिन से रिलेटेड इंपोर्टेंटड पेक्टिविए मैं आपको बताऊंगा तो आप पूरा वीडियो पाध्यान से लेखे लास्ट में आप से कुछिन पूचूंगा उसका आंसर आपको कमेंट ऐसको बताना है आज की इस विडियो के डिसकस्म एक जुशें तो आप उस लिंक पर क्लिक करके टेलेगराम पर जुश कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कुशन है हाली में अंतरास्टी मात्र वासा दिवस putting मनाया गया है तो अभी 21 फरवरी को अंतरास्ट्री मात्र भासा दिवस मनाया गया तो इस कुछ इनका बे आप्शन सही है बासा बिज्ञान के बारे में जागुरुकता बढ़ाने सांस्कृतिक बिवित्ता तथा बहु भासा बात को बढ़ाबा देने के लिए हर साल 21 फरवरी को अंतरास्टी मात्र भासा दिवस मनाया जाता है अच्छा एक फरवरी को इंडियन कोस्ट गार्ड का इस्तापना दिवस मनाया गया दो फरवरी को बेसु आद्र भूमी दिवस मनाया गया चार फरवरी को बेसु कैंसर दिवस और अंतरास्टी मानब बंदुत दिवस मनाय गया अच्छा एक तो 200 दिवस होते हैं एक अंतरास्टी दिवस होते हैं और एक रास्टी दिवस होते हैं इन तीनों में अंतर क्या होता है देखो जो रास्टी दिवस होते हैं वो एक कंट्री में मना जाते हैं जो अंतरास्टी दिवस होते हैं वे एक से ज्यादा कंट्री में मना जाते हैं और जो बेशु दिबस होते हैं वो दुनिया के हर कंट्री में मना जाते हैं तो ये टीनों में डिफ्रेंस आप याद रखिए अच्छा अभी साथ फरवरी को सेफर इंटर्नेट डे मनाए गया 10 फरवरी को बेशु दलहन दिबस मनाए ग्यारे फर्वरी को बेस्व युनानी दिवस मनाए गया और ग्यारे फर्वरी को विज्ञान में मैलाओं और लड़कियों का अंतरास्टी दिवस मनाए गया 12 फरवरी को अंतरास्टी डार्विन दिवस मनाए गया 13 फरवरी को 200 रेडियो दिवस मनाए गया अब आप अंतरास्टी दिवस बेश्टी दिवस और रास्टी दिवस में कभी कन्फ्यूज मत होना 15 फरवरी को अंतरास्टी बाल कैंसर दिवस मनाए गया सत्रे फरवरी को बैस्विक परेटन लचीलापन दिवस मनाए गया उन्नेस फरवरी को चत्रपते सिवाजी महाराज की जैनती बनाए गया और आठमा मरदा स्वास्ते कार्ड दिवस भी उन्नेस फरवरी को मनाए गया बेस फरवरी को पराक्रम दिवस मनाए गया और बेस वीडियो आपको अच्छा है लगता है तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरू किया करो और मैं आपको भी वोलता हूँ डैली माॉनिंग मोट कर सबसे पहले अपने एक टारेट पिक्स करो चाहे छोटा सा इसी टारेट के रूप में सफ़त ली है तो ला गडेशन इन्होंने अभी नागा लेंड के एक केस में राज़पाल के रूप में सफ़त ली तो इस कुशन कर डे ओप्सन से यह है यह है ला गडेशन ये अब नागा लेंड के 21 में नम्मर के राज जिपाल बन गए अब नागा लेंड के बने हैं तो ये है मैप में नागा लेंड नागा लेंड की केपिटल क्या है कोही मा नागा लेंड के चीपनिश्टर कौन है नैफियू रियो और नागालेंड के अब नए गवर्नर तो यही बने है लागडेशन अच्छा बारसिक ओरेंज फेस्टिवल 2023 नागालेंड में बनाया गया 2023 में हॉर्नविल फेस्टिवल की मेजबानी नागालेंड करेगा NEVA कारिकरम को लाओ करने वाला पहला राज नागालेंड बना है केंद्री कसी मंत्री ने नागालेंड में हने टेस्टिंग लेब का उदगाठन किया और नागालेंड के मुख्य मंत्री ने सार भॉमिक स्वास्ते बीमा योजना सुरू की है हाली में दिवंगत CSD जनरल बेपिन रावत के सम्मान में किस देश के स्रे मुक्तिनात मंदिर में घंटी लगाई गई गई तो हमारे पूर्व CSD थे जनरल बेपिन रावत इनके सम्मान में स्री लंका के स्रे मुक्तिनात मंदिर में घंटी लगाई गई कुछिन का बे ऑप्सिन सही है अब स्री लंका तो यह है मैप में स्री लंका स्री लंका की केपिटल क्या है कुलंबो और स्रेज जैबर्दने पुरम कोटे कुलंबो कॉमर्सिल केपिटल है और स्रेज जैबर्दने पुरम कोटे administrative capital है स्री लंका की currency क्या है स्री लंका रूपी स्री लंका के present time पे प्राइमिस्टर कौन है तिनेस गुड़ बर्धन और स्री लंका के present time पे प्रेसिडेंट कौन है रनिल पेक्रम शेंग है अच्छा अभी भारत ने आर्थिक सायता यूजना के तेहत स्री लंका को 50 बसें प्र 2022 का बुकर पुरुसकर मिला चेन को पचाड कर भारत स्री लंका का सबसे बड़ा ट्रेड दाता की रूप में उबराए अच्छा स्री लंका ने देश में आने वाले परेटकों के लिए लंबा बीजा जारी करने का फैसला किया और अर्जुन रड़तुंगा को स्री लंका के खेल परिस्द के चेर्मेन के रूप में नियुक किया गया अच्छा यहां पर मैंने आपको उताया था कि स्री लंका ने वाहाँ पे आने वाले परेटकों को लंबा बीजा जारी करने का फैसला किया लंबा बीजा यानि कि जैसे कोई 10 दिन रुकता था तो उसे सीधा एक मह के दो ही सूर्स थे एक परेटन और दूसरा एग्रिकल्चर वहां पे जो प्राइमिनिस्टर और प्रेसिडेंट थे पहले कि उन्हों ने क्या किया एग्रिकल्चर को पुरा और्गेनिक कर दिया जैसे एग्रिकल्चर को और्गेनिक किया इनका प्रोडक्शन लगबग 80% तक गिर गया और उसे टैम आ गया कोरुना तो परेटक वहां पर जाना बंद हो गए तो दोनों तरह से सिलंका की एकॉनमी बहुत नीचे से लेगी इसी वज़े से वह एकॉनमिक क्राइसिस आया अब यह लंबा बीजा जारी करने का फैसला इसलिए किया गया है जिससे कि लोग आएं और ज्यादा समय तक रुकें ज्यादा समय तक रुकेंगे तो ज्यादा पैसा करेंगे ज्यादा पैसा करेंगे तो एकॉनमी में ज्यादा पैसा आएगा अच्छा इंडिया और सिलंका की बीच में पाक की खाड़ी है यह याद रखना है इसे पाक स्टेट भी कहते है और पाग जल नम्रू मंडल भी कहते हैं नए क्यूशन है उत्तर भारत का पहला पर्माड सहींतर कहां बनेगा तो यह हर्याणा में बनेगा तो इसकूशन का से ओप्सिंस है हर्याणा में एक जगे है गुरकफुर यहां पे उत्तर भारत का पहला पर्माड सहींतर बनेगा अच्छा अबे चत्तेसमा सूरजकुंड अंतरास्टी सिल्प मेला फरीदाबाद में हुआ है अंतरास्टी गेता महुत्सप का आयोजन कुर्चेत्र में किया गया हर्यणा के मुख्यमंत्री ने ए उपहर पोर्टल और सेम डैसबूर्ड लॉंज किया हर्यणा सरकार ने पालत वाइल लाइफ संचुरी है बेर सिकारगड वाइल लाइफ संचुरी है नाहर वाइल लाइफ संचुरी है चिलचिला वाइल लाइफ संचुरी है और खपरवास वाइल लाइफ संचुरी है ने खिशन है हाली में दादा साहिब फाल के अंतरास्टी फिल्म समारों दुजर 23 में किस फिल्म को Film of the Year चुना गया तो RRR मुवी को दादा साहिब फाल के अंतरास्ती फिल्म समारों तुर्या 23 में Film of the Year चुना गया तो इसकुषिन का B option सही है ने क्युशिन है हाली में भारत के 80 में नमर के Grand Master कौन बने है? तो अभी विगनेस Singing भारत के 80 में नमर के Grand Master बने तो इस कुषिनका A options सही है यह है विगनेस MR और यही भारत के 77 के 87 में नमर के Grand Master बने हैं अच्छा, 76 में नम्मर की सत्रंज ग्रेंड मास्टर बने थे प्रडव आनंद, 77 में नम्मर की ग्रेंड मास्टर बने आदेत्ति मित्तल, 78 में नम्मर की ग्रेंड मास्टर बने कौस्तुब चटरजी, 89 में नम्मर की ग्रेंड मास्टर बने प्रनेस एम, और भारत की 23 मैला सत्र प्रियंग का नुटक की ने हैं हाली में भारत और मिस्र ने कहां तेसरी आतंकवाद विरूदी सेयुक्त कारिसमों की बैठक आयुजित की है तो अभी अपने देश भारत और मिस्र ने तेसरी आतंकवाद विरूदी सेयुक्त कारिसमों की बैठक नई दिल्ली मैजित की तो इ इसर यानि की एजिप्ट तो ये है मैप मेजिप्ट एजिप्ट की के मिटल के है काहरा एजिप्ट की करंसी के है एजिप्टीन पॉंड और एजिप्ट के प्रजेंट टायम पर प्रेशिडेंट कौन है अब्दिल फते है अलसिजी यह इस बार के गड़तंत दिवस पर हमारे चीप गेस्ट थे नेखिशिन है के सराज के पूर बाज़ेपाल ओम प्रकास कोहली का निधन हुआ है तो ओम प्रकास कोहली यानि की ओपी कोहली ये गुजरात के पूर बाज़ेपाल थे और अभी इनका निधन हो गया तो इसकुशिन का से ओप्सन सही है ओपे कोहली 2014 से 2019 तक गुज्रात के गुवरनर रहे थे अब 87 वर्स की उम्र में इनका निधन हो गया है अब गुज्रात तो यह है मैप में गुज्रात की गपिटल क्या है गांदी नगार गुज्रात के जीपनिश्ट्र कौन है वो पेंद्र भाई पटेल और गुजरात की गवर्नर कौन है आचार देब्रत अच्छा अभी जस्टिस सोनियां गोकानी गुजरात के हाई कोट की मुख इनायदी स्वनी है रास्ती बाल बिग्यान कॉंग्रिस एहमदाबाद में आयो जित हुई है पसूओं के लिए भारत के पहले आई वी एफ मोबाइल यूनिट की सुरुआत गुजरात में की गई और गुजरात विधानसवा ने अनदिक्रत विकास बिन्यमिती करड़ बिध्यक पारित किया है अच्छा गुजरात में गिरी नेसनल पार्क है यह एसिया टिक लॉइंस के लिए फेमास है सरदार सरोबर डेम है नल सरोबर लेक है ठोल लेक है कंकडिया लेक है और खिजाडिया लेक है ने क्यूशन है हाली में यूपियाई ने किस देश के साथ मिलकर क्रॉस बॉर्डर करेक्टिविटी लॉंच की है तो अभी यूपियाई ने सिंगापूर के साथ मिलकर क्रॉस connectivity launch कि तो इस पूशन का a options है आप सींगापुर तो यह है map सिंगापुर की capital क्या है सिंगापुर सिटी सिंगापूर की currency क्या है Singaporean dollar और सिंगापुर की present time पर प्रामिस्टर कौन है ले शियेन लूंग कौन है ले शियेन लूंग नए क्यूशन है हाली में मोबाइल डाउनलोड इस पेड टेस्ट के ग्लोबल इंडेक्स में कौन सीर्स पर रहा है तो मोबाइल डाउनलोड इस पेड टेस्ट के ग्लोबल इंडेक्स में सिंगापूर टॉप पर रहा है तो इस क 34.55 Mbps इसके साथ सेंगापूर फस्ट नमबर पर है अच्छा अपना इंडिया किस नमबर पर है अपना इंडिया उनत्तर में नमबर पर 69 नमबर पर है इंडिया और इंडिया में इंटरनेट की डाउनलोड की स्पीड एवरेज कितनी है 29.85 Mbps ये 29.85 और ये 234.55 बहुत बड़ांतर है तो इंडिया उनत्तर में नमबर पर है और सिंगापूर पहले नमबर पर है ने क्यूशन है हाली में किसने माराष्ट के पहले दिव्यांग पार्क की आदार सिला रखी है तो हमारे केंदरी सड़क परिभन एवर राजमार्ग मंतरी है नितिन गड़करी इन्होंने माराष्ट के नाकपूर में पहले दिव्यांग पार्क की आदार सिला रखी तो इसक मंध्य-प्रदेस के खज़ुराओं में खज़ुराओं नत्य महुत्सब का उनन्चासमा संस्क्रण बाफेंस जबीरे । अभी मद्य प्रदेश सरकार ने इसलाम नगर गाउं का नाम बदल कर जगदीश पूर किया है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का पांचमा संस्कड मद्य प्रदेश में सुरू हुआ है मद्य प्रदेश के मुख्य मंत्री ने लाडली बहना योजना की गोशना की और मद्य प्रदेश सरकार ने मुख्य मंत्री आवासी भू अधिकार योजना सुरू की है मद्य प्रदेश में काना, बांदवगड, मादव, संजे, पन्ना और सत्पुड़ा नेसन पार्क है इतना आप मद्य प्रदेश के वारे में याद रखी ने क्यूशन है हाली में पस्चिम और मद्य के लिए पहली पेम गत सक्ती कारिसाला कहां आउजित की गई तो ये गुआ में आउजित की गई तो इसकुशन का बे ओप्सन सही है अब गुआ तो ये है मैप में गुआ गुआ की केपिटल क्या है? पढ़ जी गुआ के चीप निश्टर कौन है? प्रमोद साबंत और गुआ के गवर्नर कौन है? पे एस स्रीधरन पिल लई अच्छा अब एक केंद्री मंत्री भूपेंद्री आदब ने गुआ में आद्र भूमी बचाओ अभियान सुरू किया गुआ सरकार ने दा विजन फॉर आल इस्कूल आई हेल्थ कारिकरम सुरू किया भारत के दूसरे सबसे लंबे केवल इस्तित आठ लेन जुआरी ब्रिज का उद्गाटन गुआ में हुआ अच्छा गुआ में बॉंडला वाइड लैसेंचुरी है कुटे गाउं वाइड लैसेंचुरी है मुलम नेस्नल पार्क है भगवान महाबीर नेस्नल पार्क भी है अच्छा गुआ रेबीज मुक्त गोसित होने वाला भारत का पहला राज जिबरा था और गुआ, गुआ में पहला एलकुहल म्यूजियम भी खुला है इतना आप गुआ के वारे मियाद रखिए ने क्यूशन है हाली में ISSF बर्ड कप में किस देश ने 10 मीटर एर पिस्टल मिक्स्ट टीम का गोल जीता है तो अभी अपने देश भारत ने ISSF बर्ड कप में 10 मीटर एर पिस्टल मिक्स्ट टीम का गोल जीता है तो इस क्यूशन का ए ओप्सन सही है ने क्यूशन है हाली में केस मेट्रो ने पहली बार ट्रेन नियंतर और परवेच्चर पडाली सुरू की है अब लास्ट वीडियो के कुशन का आंसर लास्ट वीडियो मैंने आपसे कुशन पूचा था कि हाली में किस देश की प्रथम मंत्री निकोला इस्टरजन ने स्तीपा दिया तो स्कॉटलेंड की प्रथम मंत्री निकोला इस्टरजन ने स्तीपा दिया यानि किस question का A option सही था और लगबक सभी इस्ट्रोइडनेस का अंसर सही दिया मुश्टली इस्ट्रोइडनेस के वारें डिटेल में लिखा मैं आपको एक बार फिर बोलूँ question के बारे मैं आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो पर उन्हें आप कभी नहीं बूलते अब आपके लिए आज का question आपके लिए आज का question है हाली में किसने 2023 रडजी ट्रोफी का खिताब जीता है चार option दिये गए हैं इन में से आपको अपना answer बताना है और इसके अलाबा हम हमारे face hook page पर previous year question daily post करते हैं तो आप face hook for next exam सर्च करके हमारा face hook page जोइन कर सकते हैं क्योंकि previous year question आपको बहुत help करते हैं अगर आपको किसी question में कोई doubt होता है या आपको अपने career से related भी कोई problem है तो आप instagram पर इंद्रेश रसी instagram पर इंद्रेश रसी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी doubt, कोई भी confusion without any agitation डिसकस कर सकते हैं अच्छा आज किस video का आप target जरू याद रखना आज किस video का target है 40 या like का तो अगर ये video आपको अच्छा लगा है helpful लगा है तब आप इस video को like और share जरू किया करो और आपके पास जो भी study related WhatsApp और Facebook ग्रूप है उनमें आप इस video को share जरू कर दिया करो तो ये था आज का हमारा करेंटरफेस का video आपको ये video कैसा लगा प्लेज कमेंट बॉक्स में जरू बताना और अगर अभी तक भी आपने वारे इस channel को subscribe नहीं किया है तो इसे आप subscribe जरू कर लीजिए आपको इस channel से निश्चित ही मदब मिलेगी जब बे आप से subscribe करेंगे तो बरावर में एक bell icon मन के आएगा आप उस bell icon पर जरू क्लिक कर लें जिससे कि आपको daily morning में